बुधवार को आउकाश के बाउजुद्वी स्वास्त विभाग ने विदीशा के उपजेल में 200 से जादा केदियों को कोरोना के टीके लगाये वहीं पुलिस लाइन में भी शिवीर आईजित किया गया था जिसमें 470 पुलिस कर्मियों और उनके परिजिनों को टीके लगाये इसके साथ ही ऑनलाइन रूप से 18 प्लस के 1500 और 45 प्लस के 1500 टीके जिला मुख्यालाई पर लगाये गये मुख्य चिकित्सा एवंस्वासत अधिकारी डॉक्टर एस के अहिरवान ने बताया कि शाषन के निर्देश पर शमता वाले लोगों को शिवीर लगा कर टीके लगाये जा रहा है पुलिस विभाग और जेल के केदियों को भी टीके लगाये गये है गंज बासुदा से मुकेश चत्रुवधी की रिपोर्ट जैन सुविदार सांतना गुजोले और उनकी टीम ने काफी परिश्रम किया था हमारे ऑफिस के बावू संतोष जो गई इन तीनों ने काफी मेहनद की थी उसके आदार पर ही यह वेक्सिनेशन का रिक्रम हमारे यह सक्सेस होगा है कि सरा आज जैल परिशर में भी कोवेड वेक्शन लगाई गई है कि तनों को लगाई है तो देखी क्या है शासन की नीती जो हाई प्राइटी ग्रूप्स हैं जो एक रिस्क रहते उसमें आज जैल में टीगवरं का प्लान किया गया उसमें अभी दोसों सेंटीस लोगों को जो जैल में अलग-अलग कारणों से हती है महिला पुरूस उनको लगाई गई है इसी के साथ पुलिस परिवार जो एक्शल में बहुत हाई रिस्क रहा है और अभी भी अदेखा हूँ है तो उसमें भी हमने अभी 450 चार्सों पचास वेक्शी मान लग गई अभी तर चल रह में सिर्फ तीन जगे ही प्लान था चुबिए चुट्टी का दिन था और पिर कल आगे प्लान होगा हमारा और इसी तरह से हम जिले में हाई रिस्क जितने भी ग्रूप है उनको करते जा रहे हैं अलग-अलग ग्रूपों को जेल परिसर में क्या भी तक पहली बारी लगाई हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भूले